नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। और अपने इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत बड़ी बम्पर वैकेंसी की जो निकली है GMCH के द्वारा। तो वीडियो को स्टार्ट से एंड तक आप ज़रूर देखें ताकि कोई भी डिटेल है वो मिस ना हो। और इसकी PDF पता आपको कहाँ पर मिलेगी तो आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वैकेंसी निकली है government medical college and hospital GMCH के द्वारा। और ये वैकेंसी की अगर बात करें तो DMER यानी directorate of medical education and research Mumbai के द्वारा निकली गई है, जिसमें पोस्ट में स्टाफ नर्स की पोस्ट है, फार्मासिस्ट की अदर पोस्टें भी हैं और इक्यावन सौ चौहत्तर यानी बहुत बड़ी वैकेंसी होने वाली है। और ये स्टार्ट हो चुके हैं 10 मई 2023 से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। इसके लास्ट डेट रहेगी इसकी 25 मई 2023 को। ये शॉर्ट Notification आपको दिखा रहे हैं और इसका जो डिटेल्ड Notification है वो कल या परसों आपके सामने मिलेगा। और आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं ताकि कोई भी जो PDF हो वो आप आसानी से प्राप्त कर सकें। Telegram चैनल को ज्वाइन करने की जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं लेबोरेटरी असिस्टेंट की 170 पोस्ट हैं। इसके लिए डिप्लोमा, डिग्री और बीएससी क्वालिफिकेशन मांगी गई है। शॉर्ट Notification एक बार ऐसे ही बता रहे हैं आपको। लेबोरेटरी टेक्नीशियन की फिर से 112 पोस्ट है, इसके लिए भी सेम क्वालिफिकेशन रहने वाली है। फार्मासिस्ट की एक सौ उनहत्तर पोस्ट है, इसके लिए इंटरमीडिएट और डी फार्मा का जो डिप्लोमा होता है वो किया होना चाहिए। डेंटल हाइजीनिस्ट के टोटल 12 पोस्ट हैं, 10वीं पास होनी चाहिए, साथ में रिलेवेंट डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। डेंटल टेक्नीशियन की 6 पोस्टें हैं, 10वीं पास होना चाहिए, साथ में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए और रिलेवेंट फील्ड का डिप्लोमा वही होना चाहिए। असिस्टेंट डेंटल टेक्नीशियन की 4 पोस्ट हैं, इसलिए इंटरमीडिएट और साथ में डिप्लोमा होना चाहिए। स्टाफ नर्स की बहुत ज़्यादा पोस्टें हैं, 3974 पोस्टें हैं, इसके लिए डिप्लोमा या बीएससी नर्सिंग मांगी गई है। इसके अतिरिक्त बात करें तो staff nurse director directorate of AYUSH के लिए 146 पोस्ट हैं, इसके लिए भी डिप्लोमा बीएससी नर्सिंग या जीएनएम जो भी होता है वो मांगी गई है। सीनियर क्लर्क की 12 पोस्ट हैं, इसके लिए डिग्री होनी चाहिए आपके पास। उसके बाद देख सकते हैं क्लर्क की फिर से पोस्ट है 12, इसके लिए भी आपके पास डिग्री होनी चाहिए। स्टाफ नर्स एमएचसी के लिए 3 पोस्ट हैं, इसके लिए डिप्लोमा यानी जीएनएम और बीएससी नर्सिंग की होनी चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, पेमेंट आपको कितनी मिलेगी, कौन अप्लाई कर सकता है, क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, उन सभी की डिटेल में अपने बात करेंगे कल। आप एक बार शॉर्ट Notification देख लीजिए। कोई भी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन कोई भी डिटेल्स है वो उसकी हम चर्चा ऑफिशियल Notification कल आ जाएगा, उसमें हम बात करने वाले हैं। एज है वो 18 से 38 साल के बीच में रहने वाला है। सिलेक्शन जो प्रोसेस है वो आपका रिटन टेस्ट या इंटरव्यू के आधार पर होगा। पे स्केल 19,990 से लेकर 1,32,300 तक आपको मिलने वाला है।
एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जो कैंडिडेट्स हैं उनको एक हज़ार रुपये फ़ीस देनी पड़ेगी, यानी जो अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं। इसके अतिरिक्त backward class, E W S, P W D candidates उनको नौ सौ रुपये फीस लगेगी। अप्लाई करने के लिए आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट DMER Mumbai पर विजिट करना है, वहाँ पर Notification को वेरीफाई करना है और ऑनलाइन अप्लाई लिंक पर क्लिक करना है। आईडी और पासवर्ड के द्वारा लॉगिन करना है। यदि नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो आपको आईडी और पासवर्ड की आवश्यकता नहीं होगी। आपको एप्लीकेशन फॉर्मेट फिल करना है, जितने भी लिमिट जो डॉक्यूमेंट्स है, सर्टिफिकेट्स हैं अपलोड करने हैं, एप्लीकेशन फ़ीस वहाँ पर डाल देनी है और यहाँ पर सबमिट कर देना है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो 10 मई 2023 इसकी स्टार्टिंग डेट है और लास्ट डेट इसकी रहेगी 25 मई 2023। डिटेल्ड Notification इसका जारी हो चुका है, उस पर हम वीडियो कल बनाएंगे, तो आप ये ज़रूर देखें और वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी ये कमेंट कर ज़रूर बताएं। इसके अतिरिक्त कोई भी PDF आपको चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। दोनों के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे। मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई भर्ती के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।